बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
हेलो एवरीवन, मैं सुनिधी मेहरा नारंग आप सबका स्वागत करती हूँ astro tak पे। आप हमारी वीडियोस को astro tak के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके देख सकते हैं। आप हमारी वीडियोस astro tak के Facebook पेज पे जाके या astro tak की ऐप को डाउनलोड करके भी देख सकते हैं। मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो मेरे Instagram पे सुनिधि मेहरा के नाम से मेरे साथ जुड़ सकते हैं और मेरे Facebook पे सुनिधि मेहरा नारंग के नाम से मेरे साथ जुड़ सकते हैं। कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ आपकी ज़िंदगी बहुत ही खुश भरी हो, खुशियों वाली हो। आज हम बात करेंगे शिवरात्रि के बारे में। अब शिवरात्रि के दिन ऐसा क्या किया जाए जिससे आपकी ज़िंदगी में जो भी जो भी दुख दर्द है वो ख़त्म हो जाए। और आज खास बात करेंगे धन लाभ के बारे में। अगर आपकी ज़िंदगी में आप कोई भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम से गुजर रहे हैं, अगर आपको इनकम रिसोर्सेज आपके अच्छे से नहीं डेवलप हुए हैं, पैसों की कमी है आपकी ज़िंदगी में, तो किस तरह से क्या करें शिवरात्रि के दिन जो ये धन की कमी आपकी ज़िंदगी से दूर हो जाए। सबसे पहले शिवरात्रि के दिन अगर आपके घर में, अगर आप मंदिर जा सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं जा सकते तो अपने घर में पूरे शिव परिवार की पूजा ज़रूर कीजिए। सिर्फ भगवान शिव की पूजा करने का कोई फ़ायदा नहीं है, उनके साथ माता पार्वती की, भगवान गणेश की, कार्तिकेय की, इन सब की पूजा आपको करनी है। तो पूरे शिव परिवार की कोई फ़ोटो अपने घर में ले आइए और उनकी जो पूजा आराधना इस दिन ज़रूर पूरे मन से कीजिए। अब खास कर बात देखिए, शिव पुराण के अनुसार भी जो एक मुखी जो रुद्राक्ष है उसमें कहा जाता है भगवान शिव का ही रूप है। तो एक मुखी जो रुद्राक्ष है उसकी जो वैल्यू इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा कही जाती है, भगवान शिव के बहुत करीब है, भगवान शिव का ही रूप एक मुखी रुद्राक्ष को कहा जाता है। तो अब आप क्या कर सकते हैं, देखिए अगर आप लेके आ सकते हैं तो एक मुखी रुद्राक्ष जो है उनको आप पूजा करके, अगर जैसे आप पहले आ, आपने एक मुखी रुद्राक्ष ले लिया तो आप उस दिन ही धारण कर लीजिए पूजा करके एक मुखी रुद्राक्ष को। अगर आप नहीं धारण कर सकते तो एक मुखी रुद्राक्ष ले आइए, उनको पूजा कीजिए, शिवरात्रि के दिन ही उनकी पूजा कीजिए। और उसके बाद जहां आप धन रखते हैं अपने घर में, जो भी आपके घर में लॉकर है या जो भी तिजोरी है, जो भी ऐसी चीज़ है जहां पर आप अपने घर में जो कीमती चीज़ें रखते हैं, पैसा रखते हैं, ज्वेलरी रखते हैं, इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स रखते हैं, जहां पर जो पैसों के रिलेटेड रिलेटेड चीज़ें रखते हैं, जो आपकी एसेट्स हैं या जो आपकी घर में जो कीमती चीज़ें हैं, जहां भी जिस कोने में रखी जाती हैं, वहां पर उस एक मुखी रुद्राक्ष को पूजा करने के बाद रख दीजिए। और आप देखेंगे अगली शिवरात्रि आने के पहले पहले आपके घर में जो पैसों की समस्या काफी हद तक हल हो जाएगी। पर फिर मैं एक चीज बोलूंगी, सिर्फ रख देने से कुछ नहीं होता। रोज आप उस एक मुखी रुद्राक्ष की उसको दोबारा उनको नमन कीजिए, भगवान शिव को याद कीजिए, लॉकर को खोलिए, एक अपने दिमाग में रोज प्रेयर कीजिए, भगवान शिव को रोज रोज प्रेयर कीजिए कि आपके जो धन की संबंधित प्रॉब्लम्स हैं वो खत्म हो गई हैं। तो लगातार आप इसको अगर करेंगे, रखना आपको शिवरात्रि के दिन है एक मुखी रुद्राक्ष अपने घर के लॉकर में, और उसको रोज उसको ज़रूर देखिए, उनको उसको रुद्राक्ष को अपने हाथ में पकड़िए और ये थॉट भगवान से प्रेयर ज़रूर कीजिए शिव जी से, और अगली शिवरात्रि से पहले आप देखेंगे आपकी समस्या काफ़ी हद तक हल हो जाएगी। अब दूसरा तरीका, हर इंसान तो नहीं लेके आ सकता एक मुखी रुद्राक्ष। अब दूसरा एक बहुत ही आसान तरीका है, भगवान शिव को जो त्रिशूल बहुत प्यारा है। अब आप क्या कर सकते हैं, अगर आप चाहते हैं अपने घर में जो ये फाइनेंशियल प्रॉब्लम आपकी परमानेंट खत्म हो जाए, तो आप त्रिशूल ले आइए और त्रिशूल को आप मंदिर में भेंट कर दीजिए। आप याद रखिए शिवरात्रि के दिन ही आपको करना है, सबसे अच्छा रहेगा। आप त्रिशूल को भगवान शिव के लिए आप ये मंदिर में जो है, आप आपके घर के पास जो भी मंदिर है वहां पर भेंट कर दीजिए, और अगर हो सके तो खुद ही लगा दीजिए, अगर खुद नहीं लगा सकते तो आप भगवान शिव के लिए जो ये त्रिशूल है उस दिन आप मंदिर में ज़रूर भेंट कर दीजिए। आपको इसका बहुत ही ज़्यादा लाभ होगा, आपके जो फाइनेंशियल रिसोर्सेज हैं वो परमानेंट रूट कॉज से ठीक होने हो जाएंगे। और अगर आप ये नहीं कर सकते, ये दोनों चीज़ें नहीं कर सकते, तो आप अपने घर में उस दिन मोर पंख, तीन मोर पंख ले आएं और वो मोर पंख जो है अपने पास रख दीजिए। और मोर पंख या जो आपका, जहां आपका ऑफिस का डेस्क है, जहां आप काम करते हैं, वहां पर वो तीन मोर रख, मोर पंख रख दीजिए। और फिर उन तीन मोर पंख को भी आपने रोज़ उनके आगे प्रेयर करनी है अपने फाइनेंशियल प्रॉब्लम से, ताकि आप निकल रहे हैं। नहीं तो आप ये सिंपल वाली चीज़ कर सकते हैं। तो ये थे तीन ऐसी चीज़ें जो आप कर सकते हैं शिवरात्रि के दिन, जिससे जो आपके घर में जो धन की समस्या पूरी तरह से दूर हो जाएगी। मैं उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।